हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। अगर मैं कहूं कि जलवायु परिवर्तन मानव को एक नया आकार देने वाला है, शायद मानव के कुछ ऐसे पूर्वज जिनके बारे में आपने कभी कहानियों में पढ़ा होगा, उनका जन्म जलवायु परिवर्तन देने वाला है, तो जानकर आपको आश्चर्य होना भी चाहिए और होगा भी। कारण यह है कि ये जो रिसर्च है, ये जो अध्ययन है, यह दावा करता है कि वास्तविकता में भारत में ग्लोबल वार्मिंग और इवन वर्ल्ड में ग्लोबल वार्मिंग और climate change के कारण ह्यूमंस की नई प्रजातियों का जन्म होगा और यह इतिहास में हो चुका है। इसी आधार पर हम ये कह सकते हैं कि समय के साथ मानव के नए जो रूप हैं, नए जो उप प्रजातियां हैं, वो देखने को मिलने वाली हैं। आगे इस बारे में चर्चा करेंगे और डिटेल में समझेंगे कि कैसे ये उपजातियां या कैसे ये चेंजेस आने वाले टाइम में हमें इनेक्ट होते हुए दिखाई देंगे। मैं चर्चा को स्टार्ट करूं उसके पहले याद रखिए, StudyIQ के प्रीमियम जो प्रतिज्ञा प्लस बैचेस हैं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं 2025, 26 या 27 के लिए, they are available for you. अगर आप 2025 में एग्जाम देना चाहते हैं तो बहुत ही कम समय शेष रह गया है भाई इन बैचेस को ज्वाइन करने का। With the minimum cost of 23,999 आप 10 सितंबर से स्टार्ट होने वाले इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपका टारगेट है 26 या 27 तो उनके लिए भी लॉन्ग टर्म बैचेस अवेलेबल हैं। आगे इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूं, बट पहले जरा हम खबर पर नजर डालते हैं। याद रखिए, जलवायु परिवर्तन अर्थात ग्लोबल वार्मिंग और climate change, लगातार चेंज होता हुआ वातावरण। बीते इतिहास में शायद आपको इवोल्यूशन की साइकिल से इस बारे में जानकारी जरूर होगी कि हम एक कोशिकी जीव से बेसिकली अभी यानी कि यूनिसेल्युलर जो प्रजातियां होती हैं, एक कोशिकी जो जीव होते हैं, स्पीशीज होती हैं, उनसे आज हम मानव तक पहुंचे हैं। और ये जो यात्रा है ये केवल और केवल एक कंडीशन पर सक्सेसफुल हो सकती थी, वो सक्सेशन, वो इवोल्यूशन जो ट्रिगर करा बेसिकली बदलती हुई जलवायु ने। याद रखिए, बहुत ही स्पष्ट तौर पर यह बात समझाई गई कि भाई एक बैक्टीरिया जो आज आपको दिखाई दे रहा है, जो एक बैक्टीरिया ही है, उसी जैसे दिखने वाले कुछ दूसरे बैक्टीरिया से हम बने, कुछ ऐसे ही एक कोशिकी जीवों से हम बने, लेकिन वो एक जीव आज भी उपस्थित है और उसी जीव के जैसे दिखने वाले जीवों का विकास होते हुए आज हम यहां खड़े हैं।
ऐसा इस जीव के साथ क्यों हुआ? उसका कारण है जो बैक्टीरिया आज आपको दिखाई दे रहा है शायद वो ऐसे वातावरण में रह रहा होगा जो कि स्थिर हो। अर्थात आज अगर आपको कोई एक कोशिकीय जीव दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है कि इवोल्यूशन की साइकिल में, उद्विकास के क्रम में शायद वो एक ऐसे पारिस्थितिक तंत्र में या ऐसी जलवायु में निवास कर रहा था जिसमें ज्यादा चेंजेस नहीं हुए। अर्थात चेंजेस का होना जलवायु के चेंज होने पर निर्भर करता है। यानी कि दो प्रकार के मेनली चेंजेस होते हैं, एक होता है आनुवांशिकी और एक होता है फोटोटाइपिक। जो फोटोटाइपिक चेंज है, ये चेंजेस आपको बॉडी में दिखाई देते हैं। वहीं जो दूसरे प्रकार के आनुवांशिक चेंजेस हैं, ये धीरे-धीरे कर कर शरीर के अंदर विकसित होते हैं। अब इन दोनों ही परिवर्तनों को जरा ध्यान से समझिए। अगर मैं आपसे कहूं कि आसपास की जलवायु में जो चेंजेस आ रहे हैं उस अकॉर्डिंगली ह्यूमंस में भी चेंजेस आने लगते हैं समय के अनुसार। अब इस बात को समझिए कि अगर जलवायु में कोई चेंज आया है तो हमारे शरीर में भी उसके अकॉर्डिंगली, हमारे आकार में भी उसके अकॉर्डिंगली चेंजेस आते हैं। और पृथ्वी एक साइकिल में चल रही है, ग्लेशिएशन और डीग्लेशिएशन, अर्थात हिमयुग और अंतरा हिमयुग की साइकिल। एक ऐसी साइकिल जिसमें एक बार पृथ्वी स्नोबॉल में और एक बार पृथ्वी एक गर्म बॉल में चेंज हो जाती है, एक hot and humid type of climate में चेंज हो जाती है। और इसी चेंज होते हुए हमारे जलवायु के कारण स्पीशीज के शरीर के आकार में परिवर्तन आता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि मानव ने ऐसे कई परिवर्तनों को पार करा है और इसका आपको सीधा-सीधा प्रभाव देखने को मिलेगा जब आप मस्तिष्क के विकास के बारे में देखेंगे। आप पाएंगे कि जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है, जो हमारे ही पूर्वज कहे जाते हैं, इन पूर्वजों में मस्तिष्क जो है वो वानरों के समान ही हुआ करता था। अब उस समय पर जब ऑस्ट्रेलोपिथेकस पृथ्वी पर राज कर रहे थे, हमारे पास एक ऐसी जलवायु थी जिसमें शरीर के आकार का केवल उपयोग कर आप आसानी से अपने आप को उस गिवन क्लाइमेटिक कंडीशन में सरवाइव करता हुआ पाते थे। और यही कारण है कि जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस की जीवन शैली थी उसने मस्तिष्क के विकास को उतना आवश्यक नहीं बनाया। लेकिन टेबल ऑलवेज टर्न। आज से दो मिलियन वर्ष पहले के लगभग आप पाएंगे कि जलवायु में एक नाटकीय परिवर्तन आता है और अचानक से जलवायु में जो परिवर्तन आता है, यह परिवर्तन मानव को अपने मस्तिष्क के उपयोग करने में विवश करता है। और यह जो जलवायु में आया परिवर्तन था, इस कारण मानव को शिकार में कोऑर्डिनेशन की आवश्यकता पड़ी, जिससे हम धीरे-धीरे करके अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को स्ट्रॉन्ग करने लगे, इशारों के बजाय आवाजों में बात करना स्टार्ट करने लगे। और ऐसे ही समय के साथ हमें उद्विकास के क्रम में दिखाई देता है कि हमारा आहार बदला, हमारे शिकार का तरीका बदला और हमारी आवश्यकताएं बदली। और इन्हीं आवश्यकताओं के बदलने के साथ मानव का प्रकार भी बदला और ऑस्ट्रेलोपिथेकस से दुगने मस्तिष्क की क्षमता वाले जो नए ह्यूमंस थे उनका विकास हुआ। और समय के साथ हम होमो हैबिलिस, जिसने पत्थरों और हड्डियों से हथियार बनाना शुरू करे, उनमें हम चेंज हुए। अब सोचिए, मानव का ही एक प्रकार था जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस के रूप में मस्तिष्क का उतना उपयोग नहीं करता था, लेकिन मानव का ही एक नया प्रकार आया जो मस्तिष्क का ज्यादा उपयोग कर रहा था। उसका कारण क्या था? उसका कारण था जलवायु में होने वाला परिवर्तन। पहले जब भोजन पर्याप्त रूप से उपलब्ध था, मस्तिष्क के उद्विकास की आवश्यकता नहीं थी, हमारा विकास रुका हुआ था। जलवायु में परिवर्तन आया, परिवर्तन का अंतिम परिणाम हुआ कि मस्तिष्क का उद्विकास हुआ। और उसी प्रकार से जैसे हम अभी देखते हैं कि होमो हैबिलिस से हम होमो इरेक्टस, अर्थात जिसने पूरी तरह से अपने आप को सीधा खड़ा रख लिया, आग को कंट्रोल करना सीख लिया, एक ऐसे क्लाइमेटिक कंडीशन के कारण जो शुष्कता की ओर आगे बढ़ रही थी। इसी तरीके से आप पाएंगे कि जो होमोसेपियन है, इस तक मस्तिष्क का लगातार विकास होता रहा। इसी विकास के क्रम में साक्ष्य के रूप में बताया गया कि मानव के ही कुछ पूर्वज थे, जो पूर्वज बेसिकली साइबेरिया के क्षेत्र में आज से लगभग तीस हजार साल पहले निवास करा करते थे। इन पूर्वजों को डेनिसोवंस कहा जाता था। और ये जो मानव के पूर्वज थे, ये हाई एल्टीट्यूड और ठंडे क्षेत्र में इवन कम ऑक्सीजन में रहने के लिए इवॉल्व हुए थे। और इन्हीं ह्यूमंस के आज आपको वंशज के रूप में तिब्बत में रहने वाले लोग दिखाई देते हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र में कम ऑक्सीजन लेवल पर भी सरवाइव कर पाते हैं। अर्थात इस पूरी ही चर्चा से एक बात स्पष्ट है कि बीते वर्षों में जो जलवायु में परिवर्तन आया है, जो क्लाइमेटिक कंडीशन में चेंजेस आए हैं, उन चेंजेस के अकॉर्डिंगली ह्यूमंस ने अपने आप को इवॉल्व करा है। और अब ये जो ग्लोबल वार्मिंग और climate change का दौर है, ये डीग्लेशिएशन के एज में बढ़ते हुए तापमान के साथ ह्यूमंस में फिर से अडॉप्टेशन देखने को मिलेगा, अनुकूलन देखने को मिलेगा, इवोल्यूशन यानी उद्विकास देखने को मिलेगा। अब ये जो उद्विकास है, ये सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है, परंतु यहां ध्यान दीजिए कि मानव की उद्विकास की साइकिल से हम एक बात समझ चुके हैं और वो स्पष्ट है कि जब जब ग्लेशिएशन डीग्लेशिएशन की साइकिल होती है, हिमयुग अंतरा हिमयुग का स्टेज होता है, तो जो ह्यूमंस हैं इनकी बॉडी साइज में चेंजेस आते हैं। और ये जो चेंजेस हैं ये स्पष्ट है कि अगर आइस एज की ओर हम बढ़ते हैं तब के समय हमारे बॉडी का साइज जो है वो इंक्रीज होता है, ताकि हम जीवित रहने के लिए ज्यादा से ज्यादा एनर्जी को स्टोर कर सकें। और वहीं इंटरग्लेशिएशन की एज में हमारा जो बॉडी साइज है, या मैं कहूं जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है तब हमारा बॉडी साइज जो है वो रिड्यूस होने लगता है, हमारा आकार जो है वो कम होने लगता है, ताकि हम ज्यादा से ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर सकें अपने भोजन की तलाश में। यानी कि एक बिल्कुल स्पष्ट कथन अगर हम कहें तो डीग्लेशिएशन अगर ये प्राकृतिक तौर पर होता और ग्लोबल वार्मिंग या climate change अगर ये हमारे कारण हो रहा है, दोनों ही कंडीशन में ह्यूमंस का बॉडी साइज रिड्यूस होना या आकार का कम होना एक सहज प्रतिक्रिया है मानव के उद्विकास के क्रम में आने वाले चेंजेस की। ये चेंजेस अपने आप को सरवाइव कराने में सहायक होते हैं, अपने आप को गिवन क्लाइमेटिक कंडीशंस में सर्वाइवल के लिए रेडीनेस क्रिएट करने में सहायक होते हैं। इंपॉर्टेंट ये जानकारी है, जलवायु परिवर्तन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चर्चा में रहने वाला विषय है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बेहद जरूरी है। अब चर्चा करते हैं जिस जानकारी के बारे में मैंने आपसे शुरुआत में चर्चा की थी। ध्यान दीजिए, अगर आपका एम UPSC के एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना है और आप 2025 के लिए ट्राई कर रहे हैं तो आपके लिए premium batches, Pratigya plus batches उपलब्ध हैं। 11,000 का कैश प्राइस होगा, 37 वीक 37 टेस्ट। आप अगर फर्स्ट रैंक लाते हैं किसी भी टेस्ट में तो आपको 11,000 का कैश प्राइस तो दिया ही जाएगा, साथ ही प्री क्वालिफाई होने पर आपकी 100% फी रिटर्न कर दी जाएगी। इसके अलावा अगर आपका टारगेट 2026 या 2027 है तब भी ध्यान दीजिए, आपके लिए लॉन्ग टर्म बैचेस उपलब्ध हैं और इन बैचेस में एडमिशन की जो लास्ट डेट है ये भी अनाउंस हो चुकी है, जो कि है 10 सितंबर की। आप इन बैचेस में एनरोल कर अपने आप को 2026 और 2027 के लिए रेडी कर सकते हैं। साथ ही अगर आपका ऑप्शनल अर्थात वैकल्पिक विषय ज्योग्राफी है, जो कि होना भी चाहिए, सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग, सबसे ज्यादा स्कोरिंग और साथ ही एक ऐसा सब्जेक्ट जो UPSC के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन को हाईली डोमिनेट करता है, इज वेटिंग फॉर यू. 16 सितंबर से इन बैचेस में भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी।
एनरोल अगर आपने नहीं किया है तो ध्यान दीजिए, आपको केवल एक बात का ध्यान रखना है कि गिवन डेट से पहले आपको इन बैचेस को ज्वाइन कर लेना है और साथ ही इन सभी बैचेस में ज्वाइन करने से पहले आपको यूज करना है AKLIVE कोड का। इस कोड का अगर आप यूज करते हैं तब आपको मिनिमम कॉस्ट देखने को मिलेगा, अन्यथा की स्थिति में आप एक्स्ट्रा कॉस्ट पे कर जाएंगे। Do not pay extra, just use AKLIVE code और इस कोड के माध्यम से आप हमारे प्रीमियम बैचेस का पार्ट बन सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.